Hello learners, this is Ritu Sharma, welcome back to EduFlight. यहाँ पर हम लोग डिस्कस कर रहे थे DSSSB PGT commerce का previous year question paper 2015 का, और ये पार्ट 14 है। इससे पहले मैं 13 पार्ट प्रोवाइड करा चुकी हूँ, तो अगर आपने वो पार्ट नहीं देखे हैं तो जाके देख लो क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है। प्ले लिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। detailed explanation रहती है, यहाँ पे मैं हर एक क्वेश्चन को बहुत डिटेल में डिस्कस करती हूँ। एक क्वेश्चन के साथ आपके जितने भी उसके ऑप्शन होते हैं उसके सारे पॉइंट ही मैं डिस्कस कर लेती हूँ, तो आपके एक क्वेश्चन के साथ ना तीन चार क्वेश्चन और प्रिपेयर हो जाते हैं। DSSSB के साथ साथ ये सीरीज़ PGT commerce के सभी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, COMMERCE से related, like UGC NET, assistant professor, NVS and KVS also. तो अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले जाके सब्सक्राइब कर लो, ताकि मेरी कोई भी वीडियो आती है ना उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। सब्सक्राइब जरूर करना है। शुरू करते हैं आज का डिस्कशन। फर्स्ट क्वेश्चन, आज का सेवेंटी फर्स्ट क्वेश्चन जो है फर्स्ट क्वेश्चन है, क्योंकि इससे पहले मैं सेवेंटी क्वेश्चन आपको ऑलरेडी प्रोवाइड करा चुकी हूँ। First question is which is not the management function. इनमें से कौन सा मैनेजमेंट का फंक्शन नहीं है? I hope आप सबको पता होगा, फाइव फंक्शंस होते हैं बेसिकली जो हम पढ़ते हैं मैनेजमेंट के। अलग अलग थ्योरीज ने अलग अलग फंक्शंस दिए हैं, लेकिन हम बेसिकली फाइव फंक्शंस पढ़ते हैं, राइट। तो यहाँ पे ऑप्शंस क्या क्या हैं? कोऑपरेशन, प्लानिंग एंड ऑर्गेनाइजिंग या फिर कंट्रोलिंग। अब इसमें से आपको बताना है कि कौन सा मैनेजमेंट का फंक्शन नहीं है। और ये जो नॉट होता है ना, इस पर बहुत ध्यान देना होता है, कभी कभी हम इसको स्किप कर जाते हैं और हमारा आंसर गलत हो जाता है, तो ये चीज़ ध्यान रखनी है। अब आप बताइए भाई फटाफट से कौन सा मैनेजमेंट का फंक्शन नहीं है। तो yes, the option is first, cooperation कोई मैनेजमेंट का फंक्शन नहीं है। हमारा राइट ऑप्शन हो गया कोऑपरेशन, क्योंकि प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग एंड कंट्रोलिंग ये तीनों ही आपके मैनेजमेंट के फाइव फंक्शंस में से तीन फंक्शंस हैं। एक बार देख लेते हैं मैनेजमेंट एग्जैक्टली होता क्या है और इसके फंक्शंस कौन से होते हैं जो हम फाइव फंक्शंस पढ़ते हैं। Management is nothing but managing people with tact and managing people for achieving goals. मतलब मैनेजमेंट कुछ नहीं है एग्जैक्टली, लेकिन क्या है, लोगों को या रिसोर्सेज को टैक्टफुली मैनेज करना, हैंडल करना और अपने गोल को अचीव करना। तो अपने गोल को अचीव करने के लिए अगर ऑर्गेनाइजेशन की बात करें तो वहाँ पे जो रिसोर्सेज होते हैं, पीपल होते हैं, उन लोगों को कैसे मैनेज करना है कि हमारा जो गोल है वो अचीव हो जाए, तो उन चीज़ों को मैनेज करना बोलते हैं हम लोग। Management is the coordination and administration of task to achieve the goal. Management क्या है, कोऑर्डिनेट करना और एडमिनिस्ट्रेशन करना टास्कों को, चीज़ों का, रिसोर्सेज का, ताकि हम अपने गोल को अचीव कर सकें। अगर देखा जाए तो हम क्या पढ़ते हैं, management is all pervasive, which is very true, क्योंकि हम सब अपनी लाइफ में डेली कितनी सारी चीज़ों को मैनेज करते हैं। अगर आपको सुबह उठना भी है ना तो उसके लिए आप कितनी सारी मैनेजमेंट करते हो ना, लाइक आपको अलार्म लगाना पड़ेगा, आपको जल्दी उठना है। अगर अलार्म नहीं लगाना तो आप अपने घर में किसी को बोल के सोते हो, तो ये सब चीज़ें क्या है, आप मैनेज कर रहे हो अपनी चीज़ों को अपना गोल अचीव करने के लिए। These all things are management. Okay, अब फाइव फंक्शंस है जो मेन फाइव फंक्शंस हैं मैनेजमेंट के, ये क्या है? फर्स्ट इज प्लानिंग, क्योंकि जब हम एक ऑर्गेनाइजेशन रन कर रहे हैं तो वहाँ पे हमारा एक ऑब्जेक्टिव होता है। ओके, अब वो ऑब्जेक्टिव फुलफिल कैसे होगा, उसके लिए हमें प्लानिंग करनी पड़ती है। Planning is future oriented, we all know. तो पहले से ही हम प्लान करते हैं कि मुझे ये ऑब्जेक्टिव फुलफिल करना है तो मेरी क्या प्लानिंग होनी चाहिए, मैं फ्यूचर में क्या क्या एक्शंस करूँगा जिससे मेरे ऑब्जेक्टिव या गोल हैं अचीव हो जाएं। फिर प्लानिंग जब आपने कर ली, सब कुछ एक ब्लूप्रिंट तैयार कर लिया, उसके बाद हम क्या करते हैं, ऑर्गेनाइजिंग करते हैं। ऑर्गेनाइजिंग का मतलब यहाँ पे क्या होता है, ऑर्गेनाइज करना, ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर बनाना कि हमारे ऑर्गेनाइजेशन में क्या क्या पोस्ट्स होंगी, कौन सी जॉब होगी, कौन किसको सबॉर्डिनेट करेगा, कौन किसका मैनेजर होगा, कौन सुपीरियर होगा, ये सब चीज़ें हम कहाँ पर डिफाइन करते हैं, ऑर्गेनाइजेशन के अंदर। फिर जब आपने ये सब पूरा ब्लूप्रिंट तैयार कर लिया ऑर्गेनाइजेशन का भी, उसके बाद काम आता है आपका स्टाफिंग। अब लोगों को भी तो चाहिए ना भाई, लोग चाहिए आपको वो जॉब्स को फुलफिल करने के लिए जो आपने ऑर्गेनाइजेशन के अंदर क्रिएट की हैं। फिर यहाँ से शुरू होता है स्टाफिंग, एम्प्लॉय करना लोगों को, पीपल्स को अपनी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर। अब लोग भी आ गए आपके ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, अब एक्चुअल काम शुरू होगा यहाँ से, क्योंकि अब आपने पोस्ट भी फिल कर दी सारी, काम शुरू हो गया आपकी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर। अब बात आती है डायरेक्टिंग की, कि उनको डायरेक्ट करना कि जो आपने गोल बनाए हैं ना, जो आपने प्लान किया है वो एग्जैक्टली हो भी रहा है या नहीं हो रहा। तो डायरेक्टिंग के अंदर आप क्या करते हो, मोटिवेट करते हो लोगों को, कोऑर्डिनेट करते हो उनके साथ, उनको कैसे पता चलेगा उनको क्या काम करना है ना, तो कोऑर्डिनेट करते हो। फिर यहाँ पे लीडरशिप भी आ जाता है कि आप किस तरीके से लोगों के थ्रू काम करवा सकते हो, उनको मोटिवेट करके, अच्छे से कोऑर्डिनेट करके, लीडर करके, राइट। तो ये सब किस में आ जाता है, डायरेक्टिंग के अंदर। फिर लास्ट होता है हमारा कंट्रोलिंग। कंट्रोलिंग क्या है, जो आपने ऑब्जेक्टिव अचीव की करने के लिए बनाया था उसको देखना, मैच करना अपनी प्लानिंग को और जो एक्चुअल रिजल्ट है उससे कि हमारे गोल अचीव हो भी रहे हैं या नहीं हो रहे, और अगर नहीं हो रहे तो कहाँ पे कमियां हैं, वेरिएशंस क्या आ रहे हैं, उनको फिर से करेक्ट करना। तो ये हमारे फाइव फंक्शंस थे। और एक चीज़ ध्यान रखना, प्लानिंग जो है बेसलेस होती है, प्लानिंग जो है वेस्ट होती है कंट्रोलिंग के बिना। अगर आपने प्लान कर लिया, आप उसको कंट्रोल नहीं कर रहे हो, तो ऐसी प्लानिंग का कोई फ़ायदा नहीं है, राइट। ऐसे ही जो कंट्रोलिंग है वो ब्लाइंड होती है प्लानिंग के बिना, क्योंकि जब आपने कोई प्लान ही नहीं करा, आपने कोई गोल ही सेट नहीं करा कि किस तरीके से वो पूरा होगा, तो आप कंट्रोल किसको करोगे, आप मैच किसके साथ करोगे जब आपने कोई स्टैंडर्ड सेट ही नहीं करे हैं। तो ये चीज़ ध्यान रखना। आई होप काफ़ी डिटेल में मैंने ये चीज़ डिस्कस कर ली आपके साथ और आपको क्लियर हो गई होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
Although delays are costly, the cost of eliminating all delays may be even more costly. मतलब डिले करना तो कॉस्टली हो सकता है, लेकिन कभी-कभी उन डिलेज को एलिमिनेट करना उससे भी ज़्यादा कॉस्टली हो सकता है। ये क्वेश्चन में पूछा गया है। तो सबसे पहले तो डिलेज क्या होती है इसी को पढ़ लेते हैं, cost of delay समझ लेते हैं होता क्या है। cost of delay देखो इसको हम ऐसे समझ सकते हैं, cost of delay कि सपोज़ आप एक फ़्लाइट की टिकट बुक करा रहे हो, ओके, तो अगर आप उसको वन मंथ पहले बुक करा देते हो तो आपको वो रीज़नेबल रेट पर मिल जाती है। लाइक टेन थाउजेंड में आपको सपोज़ मिल गई, आपको आसपास ही कहीं जाना है, टेन थाउजेंड की आपको टिकट मिल गई फ़्लाइट की, ठीक है। लेकिन अगर आप उसको दो दिन पहले कराते हो तो मे बी ये आपको टेन थाउजेंड में ना मिल के फिफ्टीन थाउजेंड में मिले, ओके। तो ये क्या था, cost of delay. अगर आप इसको वन मंथ पहले प्रो कर देते तो आपको टेन थाउजेंड में मिल जाती है अगर आप इसको बुक कर देते, लेकिन आप दो दिन पहले करो, टू डेज़ पहले करो तो आपको ये फिफ्टीन थाउजेंड की पड़ रही है। अब आप देख रहे हो आपको फिफ्टीन थाउजेंड है, ये आपको पाँच हज़ार रुपये एक्स्ट्रा देने पड़े। This is called cost of delay. ऐसी ऑर्गेनाइजेशन में भी होता है। सपोज आपको कोई एक ऑर्डर आज कंप्लीट करना था, लेकिन आप उसको दो दिन बाद कंप्लीट कर रहे हो, तो वहाँ पे कॉस्ट आएगी भाई जो डिले हुआ है काम में। हो सकता है वो जो पार्टी थी आपकी वो नेक्स्ट टाइम आपको ऑर्डर ना दे, वो सोचे कि ये तो बहुत डिले कर देते हैं, या फिर और भी आपको कोई कॉस्ट बियर करनी पड़ सकती है डिले करने की वहाँ पे, ठीक है। ऐसे ही लेकिन कभी-कभी क्या होता है ना, जब हम एलिमिनेट करना चाहते हैं उस कॉस्ट को तो वो हमें कभी और, और भी ज़्यादा महंगा पड़ सकता है। cost of delay तो समझ में आ गया कि काम को टाइम से कर लो ताकि हमें वो जो डिले हो रहा है उसकी कॉस्ट बियर ना करनी पड़े, ठीक है, ठीक है ना। लेकिन कॉस्ट को एलिमिनेट करना जो मैं बोल रही हूँ अभी यहाँ पे, कभी-कभी उस कॉस्ट को एलिमिनेट करना या डिले ना करना भी हमें महंगा पड़ सकता है। सपोज आपने रॉ मटेरियल बुक ऑर्डर किया कि आपको वो दो दिन में चाहिए, ठीक है, दो टू डेज़ के अंदर वो चाहिए, लेकिन सामने वाली जो सप्लायर है वो आपको बोल रहा है कि नहीं जी मैं आपको पाँच दिन से पहले नहीं दे पाऊँगा ये, ठीक है। लेकिन आप बोलो नहीं नहीं मुझे तो दो ही दिन में चाहिए क्योंकि मुझे ये ऑर्डर अभी कंप्लीट करना है दो दिन के अंदर ही अंदर, तीन दिन में या दो दिन में, मुझे ये दो दिन के अंदर ही चाहिए। तो वो सप्लायर क्या बोल रहा है, ठीक है मैं बाकी सबका ऑर्डर रोक देता हूँ, लेकिन उसके लिए मुझे आपको एक्स्ट्रा वन थाउजेंड रुपीज़ देने पड़ेंगे, ओके, एक्स्ट्रा वन थाउजेंड रुपीज़ देने पड़ेंगे। अब यहाँ पे क्या हो रहा है कि सपोज आपको प्रॉफिट तो यहाँ से पाँच सौ ही एक्स्ट्रा होने वाला था, लेकिन आपको कॉस्ट कितनी बियर करनी पड़ जाएगी, एक्स्ट्रा वन थाउजेंड करनी पड़ जाएगी। तो इसको बोलते हैं कि इससे अच्छा तो इसको पाँच दिन बाद ही ले लो, क्योंकि आपको उससे प्रॉफिट तो फाइव हंड्रेड ही होने वाला है, लेकिन आपको कॉस्ट वन थाउजेंड बियर करनी पड़ रही है। तो ये है, यही बोल रही है स्टेटमेंट कि although cost delays are costly but the cost of eliminating all delays may be even more costly. तो I hope जो मैंने एग्जांपल लिया है मैं कोशिश करी आपको अच्छे से समझाने की। अब ये किस थीसिस पर बेस्ड है, First option is queuing theory, game theory, probability theory या फिर लीनियर प्रोग्रामिंग। तो अब बताओ यहाँ पे कौन सा ऑप्शन आपको करेक्ट लग रहा है। तो अगर आप इसमें गैस भी करोगे ना तो हमें इतना पता है प्रोबेबिलिटी तो थ्योरी ये है नहीं, प्रोबेबिलिटी की बात तो नहीं हो रही है ना, ना लीनियर प्रोग्रामिंग की बात हो रही है यहाँ पे। और game theory क्या होता है कि दो प्लेयर हैं वो स्ट्रेटजी बनाते हैं कि किस तरीके से प्ले करना है, ठीक है। तो ये game theory भी नहीं है। तो हमारे पास क्या ऑप्शन बचा, queuing theory. तो queuing theory is the right answer. ये queuing theory राइट आंसर हो गया हमारा। इसको पढ़ लेते हैं। queuing theory वैसे एग्जैक्टली मुझे queuing theory में ऐसा कुछ मिला नहीं, लेकिन ऑप्शन के अकॉर्डिंग जाएँ तो queuing theory हमारा राइट आंसर होगा, क्योंकि ये तीनों तो डेफिनेटली नहीं है इसके आंसर्स। queuing theory क्या बोलती है, is a mathematical study of waiting lines और क्यूज। जैसे नाम से समझ में आ रहा है क्यूज की बात हो रही है यहाँ पे। जब आप कहीं जाते हो ऐसी जगह पे जहाँ पे क्यू होती है तो ऐसा नहीं होता कि हर एक क्यू के अंदर इक्वल पीपल होते हैं, या फिर एक क्यू में लोग तो कम होते हैं लेकिन वहाँ पे जो आपका सर्वर है जो आपको सर्विस प्रोवाइड करा रहा है वो इतना स्लो काम कर रहा होता है कि जो लंबी क्यू होती है ना आपकी, जिसकी लाइन ज़्यादा होती है वो ज़्यादा तेज़ी से बढ़ रही होती है। ओके, तो यहाँ पे हमें क्या चूज़ करना होता है कि हम कौन से वाले क्यू में जाएं। कंफ्यूज हो जाते हो आप कि इस वाली क्यू में जाना है या इस वाली क्यू में जाना है। कभी कभी तो ऐसा होता है ना, यहाँ से निकल के इसमें चले गए, नहीं फिर मन नहीं माना, नहीं नहीं यहाँ पे चलता है, यहाँ पे ये स्पीड से जा रही है ये वाली लाइन है ना, तो ज़्यादा लोग हुए तो क्या हुआ, ऐसा होता है। तो उसी से रिलेटेड होता है queuing theory आपका। A queuing model is constructed so that queue length and waiting time can be predicted. Queuing theory इसलिए बनाई गई थी ताकि क्यू की लेंथ को और वेटिंग टाइम को प्रिडिक्ट किया जा सके, ताकि आप एक बेस्ट डिसीजन ले पाएँ कि आपको किस क्यू में जाना है। और ये क्यू सिर्फ ऐसा नहीं है कि इंसान ही लगाते हैं, आपके प्रोडक्शन में भी क्यूज़ होती हैं कि किस मशीन से किस प्रोडक्ट को प्रोड्यूस करना है, पैकेजिंग किस तरीके से करनी है, तो ये ऑर्गेनाइजेशन से रिलेटेड बात हो गई आपकी। ओके, फिर एक ऑप्शन था game theory. Game theory is the process of modelling strategy interaction between the two or more player in the situation containing set of rules and outcomes. तो दो प्लेयर मिलके स्ट्रेटेजी बना रहे हैं, इंटरेक्शन कर रहे हैं आपस में, किस सिचुएशन को कैसे डील करना है, आउटकम को कैसे डील करना है। ओके, तो game theory आपकी सोशल साइंस में भी हो सकती है, आपकी इकोनॉमिक्स में भी हो सकती है, डिपेंड करता है आप कहाँ पे इसको यूज़ कर रहे हैं। तो I hope ये क्वेश्चन भी क्लियर हुआ होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Horizontal coordination is related to, जो हॉरिजॉन्टल कोऑर्डिनेशन कोऑर्डिनेशन होता है लाइक ये वाला, एक होता है आपका वर्टिकल कोऑर्डिनेशन ये, और एक होता है हॉरिजॉन्टल कोऑर्डिनेशन, इस तरीके से कोऑर्डिनेशन। अब ये किससे रिलेटेड होता है, कॉपरेशन से, इंटरेस्टेड पार्टी से, या फिर डिफरेंट लेवल मैनेजमेंट से, या फिर इक्वल लेवल मैनेजमेंट से। अब आप बताइए यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन क्या होगा। अब ये हॉरिजॉन्टल कोऑर्डिनेशन है तो कोऑर्डिनेशन देख के कंफ्यूज मत हो जाना कि इंटरेस्टेड पार्टी से या कॉपरेशन से होगा। थोड़ा सा मैंने बता दिया, बताओ इन दोनों में से करेक्ट आंसर आपका क्या होगा।
तो yes, the correct answer is equal level of management. जैसा भी मैंने बताया, दो तरीके कोऑर्डिनेशन हो गए आपकी, बेसिकली वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल। ओके, ये हॉरिजॉन्टल हो गया। तो जो वर्टिकल कोऑर्डिनेशन होता है वो कैसे होता है, सपोज यहाँ पे ये टॉप मैनेजमेंट है और फिर इनके नीचे भी जो मैनेजमेंट होती है आपके, यहाँ पे ये मैनेजर्स हैं। ओके, तो जब ये जो सीईओ है या टॉप मैनेजर है, ये क्या करेगा, इन लोगों से कोऑर्डिनेट करेगा, तो इसको बोलते हैं वर्टिकल कोऑर्डिनेशन। इसको क्या बोलते हैं, वर्टिकल। ठीक है, ये नीचे आ रहा है, ऊपर से नीचे आ रहा है, इसको बोलते हैं वर्टिकल कोऑर्डिनेशन। लेकिन ये तीनों मैनेजर देखो एक ही लाइन में है ना, तीनों सेम लेवल पर काम करे। सपोज ये प्रोडक्शन मैनेजर हो गया, ये आपका सेल्स मैनेजर हो गया, ये फाइनेंस मैनेजर हो गया, ये तीनों एक ही लाइन में आ रहे हैं ना, तो ये इनके बीच में जो कोऑर्डिनेशन होगा उसको क्या बोलते हैं, हॉरिजॉन्टल कोऑर्डिनेशन। इसीलिए जो ऑप्शन था हमारा वो क्या था, इक्वल लेवल ऑफ मैनेजमेंट पे जो लोग काम करते हैं उनके बीच में जो कोऑर्डिनेशन होता है उसको बोलते हैं हॉरिजॉन्टल कोऑर्डिनेशन। तो आपको यहाँ से वर्टिकल कोऑर्डिनेशन भी क्लियर हो गया होगा। हमारा करेक्ट ऑप्शन हो गया equal level of management is the horizontal coordination. Next question, the principle of unity of command implies. जो principle of unity of command है ये हमने पढ़ा है fayol के 14 principles of management के अंदर भी। ये क्या होता है, it implies unity of thought and action, unity among subordinates, instructions from staff authority या इंस्ट्रक्शंस फ्रॉम line authority. तो यूनिटी ऑफ कमांड बेसिकली देखो होता क्या है कि एक टाइम पर एक एम्प्लॉय को एक ही सुपीरियर से डायरेक्शन मिले, एक ही सुपीरियर से ऑर्डर मिले, ताकि वो उस काम को अच्छे से कर पाए। ऐसा नहीं है कि यहाँ पे ये भी इसका बॉस बना हुआ, ये भी इसका बॉस बना हुआ और सारे इसको अपने तरीके से डायरेक्शंस प्रोवाइड कर रहे हैं और बंदा हो गया कंफ्यूज बिल्कुल ही, उसको नहीं समझ में आ रहा करना क्या है अब। इसलिए बोला जाता है यूनिटी ऑफ कमांड का मतलब कि जो कमांड आ रही है ना ऊपर से, वो किसी एक ही सुपीरियर से आए अपने सबॉर्डिनेट को, फिर वो काम हो जाए, फिर देखते हैं बाद में क्या करना है। लेकिन ऐसा नहीं है एक ही टाइम पे बहुत सारे लोग उसको कमांड कर रहे हैं, ठीक है। तो ये बोलते हैं यूनिटी ऑफ कमांड। अब जो मैंने एग्जाम्पल दिया उससे समझ में आना चाहिए आपको वैसे तो। तो ना तो ये देखो थॉट एंड एक्शन हो गया, unity of thought and action भी नहीं है ये, यूनिटी अमंग सबॉर्डिनेट भी नहीं है ये। अब यहाँ पे कंफ्यूजन है थोड़ी सी कि इंस्ट्रक्शंस फ्रॉम staff authority है या फिर इंस्ट्रक्शंस फ्रॉम line authority है। तो देखो जो इंस्ट्रक्शंस फ्रॉम line authority होता है ना, यहाँ पे जो पावर की बात की जाती है वो टॉप मैनेजमेंट की बात की जाती है, और इंस्ट्रक्शंस फ्रॉम line authority में क्या होता है, यहाँ पे बात करते हैं हम सुपीरियर और सबऑर्डिनेट की, ठीक है। तो हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा D, instructions from line authority, ये हमारा करेक्ट ऑप्शन हो गया। इसको थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। यूनिटी ऑफ कमांड क्या होता है, provide that an employee is responsible to only one superior who is in turn responsible to only one supervisor. कि एम्प्लॉय जो है रिस्पॉन्सिबल है सिर्फ एक सुपीरियर के लिए Who is in turn responsible to only one superior. एक ही सुपीरियर उसको रिस्पॉन्सिबल ठहराएगा और जिस एम्प्लॉय को आप रिस्पॉन्सिबिलिटी दे रहे हो वो भी आंसरेबल होगा सिर्फ उसी सुपीरियर के लिए। ओके, और कोई उससे ज़्यादा सवाल जवाब नहीं करेगा। जिसने काम दिया है वो उसको बता देगा कि काम हो गया है और किस तरीके से हो गया है। फिर यहाँ पे एक ऑप्शन था line authority. line authority क्या होती है? Sir type of authority that that reflect superior subordinate relationship, जिसकी बात हम यहाँ पे कर रहे हैं, characterise by the power of decision making. यहाँ पे पावर ऑफ डिसीजन होती है सबॉर्डिनेट के पास कि वो किस तरीके से सॉरी सुपीरियर के पास किस तरीके से सबॉर्डिनेट को डायरेक्ट करता है वो। फिर एक तो यहाँ पे staff authority, क्योंकि इनमें बहुत कंफ्यूजन होती है। staff authority क्या होता है? Refers to the right to advice on improving the effectiveness of line employee in performing their duties, कि यहाँ पे वो एडवाइस दे रहा है कि कैसे आप अपनी जॉब को इम्प्रूव कर सकते हो। ओके, इसलिए इसका करेक्ट ऑप्शन क्या था? line authority, किसका? यूनिटी ऑफ कमांड का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अच्छा क्वेश्चन नहीं है, नेक्स्ट यहाँ पे मैंने लिखे हुए हैं 14 principle of management by Henri Fayol. एक प्रिंसिपल यहाँ पे आया था तो देखो उसके साथ साथ मैंने सारे लिख दिए ताकि आपका सारा ही रिवाइज आ जाए हो जाएगा, क्योंकि ज़रूरी नहीं है यही पूछेगा फिर से, कोई भी पूछ सकता है भाई, तो हमें तो प्रिपेयर रहना है। तो 14 प्रिंसिपल दिए थे हेनरी fayol ने मैनेजमेंट से रिलेटेड। फर्स्ट क्या था आपका? डिवीजन ऑफ वर्क। ये क्या बोलते हैं कि काम को ना छोटे छोटे चंक्स में डिवाइड कर दो ताकि वो इफेक्टिवली हो जाए। ऐसा नहीं है कि एक होल पार्ट आपने एक ही पर्सन को करने को दे दिया, नहीं, उसको तीन चार पार्ट में या जितने पार्ट में वो डिवाइड हो सकता है ना उसको डिवाइड करो और फिर एम्प्लॉयज़ के अंदर या लेबर के अंदर उसको डिस्ट्रीब्यूट कर दो कि आपको ये वाला पर्टिकुलर वर्क करना है, आपको ये पर्टिकुलर वर्क करना है। ओके, सपोज एक एग्जाम्पल लेते हैं बैग फैक्ट्री का। अब बैग फैक्ट्री में कितना सारा काम होता है, कोई टेलर होगा वहाँ पे बैग को सिलेगा, फिर कोई उसमें जो स्ट्रिप्स लगानी होती हैं वो करेगा, कोई उसकी पैकेजिंग करेगा। अब आप बोलो कि एक एम्प्लॉय को ना पूरा काम करना है, बैग बनाना भी है, सिलना भी है, उसमें जो स्ट्रिप्स होती हैं वो भी लगानी है और पैक भी करना है ना, तो सारे उसमें लगे रहेंगे। लेकिन अगर आप काम को डिवाइड कर दो कि एक पर्टिकुलर पर्सन बैग बनाएगा या इतने लोग बैग बनाएंगे, फिर जो वहाँ से बन के आ जाएगा, चेक करने के बाद उसमें स्ट्रिप लगाएंगे, फिर बाकी के जो एम्प्लॉयज़ हैं वो आपकी सिर्फ पैकिंग करेंगे। तो इससे क्या होगा, इफेक्टिवनेस निकल के आती है काम के अंदर, है ना। तो इसलिए बोल रहा था कि डिवीजन ऑफ वर्क होना चाहिए अच्छे तरीके से। नेक्स्ट है आपका सेकंड अथॉरिटी एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी, कि ये क्या बोलता है कि अगर आप एक एम्प्लॉय से ढंग से काम कराना चाहते हो, उसको आंसरेबल बनाते हो अगर आप, तो आपको अथॉरिटी देनी पड़ेगी। जब तक आप अथॉरिटी नहीं दोगे, रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं असाइन करोगे उसको, तब तक वो पर्सन आपके लिए आंसरेबल नहीं हो सकता, जब तक आप उसको प्रॉपर अथॉरिटी नहीं दोगे काम करने के लिए। कि काम भी करवाना और अथॉरिटी भी नहीं देना चाहते तो भाई ऐसे काम नहीं चलेगा, वो बंदा बहुत स्ट्रेस में आ जाएगा। इसलिए अथॉरिटी तो आपको देनी ही पड़ेगी अगर आपको काम करवाना है तो। ओके, नेक्स्ट is discipline, कि ऐसा भी नहीं होना चाहिए कोई आपकी बात सुन ही नहीं रहा है, प्रॉपर डेकोरम जो होता है ऑर्गेनाइजेशन का वो मेंटेन होना चाहिए, डिसिप्लिन में सब कुछ चलना चाहिए ऑर्गेनाइज वे में। Next principle is unity of command, जो अभी हमने पढ़ा।
कि एक एम्प्लॉय को एक टाइम पर एक ही सुपीरियर से डायरेक्शंस मिलनी चाहिए। Okay, next is unity of direction. Unity of direction क्या बोलता है कि एक टाइम पर एक टीम का एक ही गोल होना चाहिए। एक टीम के अंदर जितने भी मेंबर है ना, उनका केवल एक ही गोल होना चाहिए, एक ही डायरेक्शन में सबको काम करना है। ये बोलता है यूनिटी ऑफ डायरेक्शन। नेक्स्ट जो है हमारा प्रिंसिपल है subordinate of individual interest. Subordination of individual interest क्या बोलता है कि हमें एक इंडिविजुअल के इंटरेस्ट को सर्व नहीं करना है, बल्कि हमें ऐसे एफर्ट्स करने हैं कि सारे इंडिविजुअल का जो इंटरेस्ट है ना वो आ जाए कहाँ पर, ऑर्गेनाइजेशन के इंटरेस्ट में। और जब ऑर्गेनाइजेशन का फुलफिल होता रहेगा जो ऑब्जेक्टिव है तो इंडिविजुअल का इंटरेस्ट भी फुलफिल होता रहेगा। हमें ऐसी भावना क्रिएट करनी है कि सारे इंडिविजुअल ऑर्गेनाइजेशन के इंटरेस्ट के लिए काम करें, ना कि अपने इंटरेस्ट के लिए। नेक्स्ट पॉइंट is remuneration. क्योंकि आप एम्प्लॉय से इतना कुछ एक्सपेक्ट कर रहे हो कि वो आपके ऑर्गेनाइजेशन के इंटरेस्ट के बारे में सोचे, तो आपको क्या करना पड़ेगा, उसको एक फेयर रिम्यूनरेशन प्रोवाइड कराना पड़ेगा। एक ऐसा रिम्यूनरेशन कि वो सेटिस्फाई रहे अपनी जॉब से, जितना वो डिजर्व करता है उतना रिम्यूनरेशन आपको उसको प्रोवाइड कराना पड़ेगा। Next is degree of centralisation. Degree of centralisation का मतलब क्या होता है, देखो सेंट्रलाइजेशन का मतलब क्या है कि पावर सारी एक ही जगह पर है, ठीक है। हम आपके नीचे जो और लोग काम कर रहे हैं ना, उनको आपने कोई पावर ही नहीं दे रखी, कोई छोटा मोटा भी काम करना होता है ना, इनको इनसे पूछना पड़ता है। तो डिग्री ऑफ सेंट्रलाइजेशन का मतलब क्या होता है, यहाँ पे इसको सेंट्रलाइजेशन एंड डिसेंट्रलाइजेशन भी लिख देते हैं कभी यहाँ पे, कि एक बैलेंस होना चाहिए सेंट्रलाइजेशन एंड डिसेंट्रलाइजेशन के बीच में, कि कुछ पावर आप अपने पास रखें और कुछ को डिसेंट्रलाइज कर दें, मतलब नीचे के लेवल्स पे भी ट्रांसफ़र कर दें। तो ज़रूरी नहीं है यहाँ पे डिग्री ऑफ सेंट्रलाइजेशन ही लिखा रहेगा, कभी-कभी यहाँ पे सेंट्रलाइजेशन एंड डिसेंट्रलाइजेशन भी लिखा रहता है। नेक्स्ट है स्केलर चेन। स्केलर चेन का मतलब क्या है यहाँ पे कि एक पर्सन है, सपोज ये ऑर्गेनाइजेशन है, इसमें इस तरीके से चेन फॉलो होती है, इसको स्केलर चेन बोलते हैं। ओके, कि यहाँ से अगर इस पर्सन को, ये ए है, इस पर्सन को बात करनी है ना नीचे वाले से यहाँ पे, तो इसको पहले इसको वो बोलना पड़ेगा, फिर इसको और फिर इसको। ऐसे ही नीचे वाले को अगर बात करनी है तो यहाँ से, यहाँ से, यहाँ से जाएंगे, ठीक है। और अगर यहाँ पे किसी को बात करनी है, इस पर्सन को सपोज यहाँ बात करनी है, तो पहले ये इन्फॉर्मेशन ही ऊपर जाएगी, ऊपर जाएगी, ऊपर जाएगी, फिर नीचे आएगी, ठीक है। ये आपस में बात नहीं कर सकते कोई अलग तरीके से। तो अगर इन दोनों को बात करनी होगी, इसको बोलते हैं गैंग प्लेन। लेकिन स्केलर चेन क्या बोलता है, यहाँ पे इस तरीके से बात करनी, तो ये प्रॉपर फ्लो जो है फॉलो करना चाहिए, प्रॉपर जो चैनल है फॉलो करना चाहिए, स्केलर चेन इसको बोलते हैं। Next is ऑर्डर, ऑर्डर क्या बोलता है? ऑर्डर जो है ये ऑर्डर बोलता है कि हर चीज़ अपने प्रॉपर ऑर्डर में होनी चाहिए, मतलब जो पर्सन है वो राइट जॉब पे होने चाहिए, जो राइट जो थिंग है वो आपकी मशीन्स वगैरह हैं वो राइट प्लेस पर होनी चाहिए। This is order, मतलब ऑर्डर में होनी चाहिए हर एक चीज़। Next is equity. Equity का मतलब क्या है यहाँ पे कि आपको हर एम्प्लॉय को इक्वली ट्रीट करना है, किसी के साथ भी बाइजनेस नहीं करनी है या पार्शियलिटी नहीं करनी है, सभी को आपको इक्वली ट्रीट करना है। ऐसा नहीं है कि एक को तो आप बिना बात के डांटते रहते हो और एक जो आपका रिलेटिव टाइप का है उसको आप बहुत स्मूथली ट्रीट करते हो, तो ऐसा नहीं होना चाहिए ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, सारे एम्प्लॉय आपके लिए इक्वल होने चाहिए। नेक्स्ट है stability of tenure of personnel, मतलब कि जो स्टेबिलिटी होनी चाहिए टेन्योर के अंदर। अगर आपके यहाँ कोई एम्प्लॉय काम कर रहा है तो ऐसा नहीं होना चाहिए ऑर्गेनाइजेशन का जो कल्चर है कि आपके यहाँ एक पर्सन आया उसको आपने दो तीन महीने के लिए रखा और निकाल दिया, या साल भर के लिए रखा निकाल दिया। अब वो पर्सन कितने स्ट्रेस में काम करेगा जिसको सिक्योरिटी नहीं है अपने जॉब में। तो जॉब की जो सिक्योरिटी होती है ना बहुत मैटर करती है कि एक पर्सन ढंग से काम कर सके। अगर एक पर्सन को जॉब की सिक्योरिटी होगी तो वो स्ट्रेस फ्री होकर आपके यहाँ काम करेगा, जिससे उसकी इफिशियंसी भी इंक्रीज होगी, राइट, अच्छे से काम करेगा वो। तो स्टेबिलिटी ऑफ टेन्योर होना बहुत ज़रूरी है। नेक्स्ट इज इनिशिएटिव, कि अगर कोई एम्प्लॉय इनिशिएटिव ले रहा है, कोई आपको चीज़ सजेस्ट करता है, किस कोई आइडिया देता है, तो इसको मोटिवेट करना चाहिए हमेशा। ये नहीं कि ये तो आपका काम ही नहीं है, आप तो लोअर लेवल एम्प्लॉय हो या टॉप मैनेजमेंट का पार्ट नहीं हो तो आपको ये सब बातें करने की ज़रूरत नहीं है। अगर कोई पर्सन इनिशिएटिव लेता है तो आप उसकी बात माने या ना माने, लेकिन उसको आपको अप्रिशिएट ज़रूर करना चाहिए। ओके, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। The last is esprit de corps. इसका मतलब को क्या होता है? यूनियन इज स्ट्रेंथ। ये एक मतलब हो गया इसका यूनियन इज स्ट्रेंथ. ओके, कि हमें यूनिटी में काम करना है, एक ऑर्गेनाइजेशन में जितने भी एम्प्लॉय हैं सबको यूनियन में काम करना है, यूनिटी में रहकर काम करना है। तो ये थे 14 principle of Henri Fayol. Management से रिलेटेड बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि 14 है, देखो अगर एक एक भी किसी एग्जाम में आ गए ना तो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, और ये आज का लास्ट क्वेश्चन है। Job rotation means, job rotation का मतलब क्या होता है? तो job rotation में आपने पढ़ा होगा एचआरएम के अंदर, job rotation में बेसिकली होता क्या है, एक पर्सन को डिफरेंट डिफरेंट जॉब असाइंस की जाती हैं। सपोज इसने एक पर्टिकुलर जॉब कर ली पाँच छः महीने, फिर इसको दूसरे डिपार्टमेंट में भेज दिया जाएगा या कोई दूसरी जॉब दे दी जाएगी, ताकि ये इसके साथ साथ ना इसको भी सीख सके। ओके, ये एक ट्रेनिंग का पार्ट है इसकी। फिर जब ये भी आ जाएगा इसको तो ये वाली कर दिया, तो एक डेवलपमेंट हो रही है ओवरऑल टाइप की कि आपको ये भी आ जाएगा, आप इसमें भी इफिशिएंट हो गए, फिर ये भी और फिर ये भी। ज़रूरी नहीं है हर टाइम ये ठीक काम करता है, कभी-कभी एम्प्लॉयज़ में स्ट्रेस आ जाता है कि एक काम अभी सीख पाया था, अब इन्होंने दूसरे में ट्रांसफ़र कर दिया, अब उसको दोबारा से सीखना पड़ेगा। लेकिन कुछ लोग इसको बहुत इंजॉय, इंजॉय करते हैं कि उनको अलग-अलग टास्क बार-बार मिलते रहते हैं। ओके, तो इसको बोलते हैं job rotation.
ऑर्गेनाइजेशन सेम रहती है, बस उसका प्लेस चेंज होता रहता है काम करने का। तो ऑप्शंस क्या है हमारे पास? Rearrangement of the job contract, तो रीअरेंजमेंट ऑफ जॉब कॉन्ट्रैक्ट नहीं होता है ये। Next is job rotation of the job between the various section, कि आपकी जॉब को रोटेट करता रहे अलग अलग सेक्शंस के लिए, या फिर changing people in the job, एक जॉब के लिए पीपल को चेंज करता रहे, या फिर नन ऑफ द अबव। तो अकॉर्डिंग टू मी इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा rotation of job between the various sections, कि आप रोटेट करते रहते हैं, इसका काम इसको दे दिया, इसका काम इसको दे दिया, इस तरीके से आपस में ही ये जॉब को रोटेट करते रहते हैं। तो correct option is rotation of job between various sections. तो ये हो गया हमारा करेक्ट आंसर। मैं इसको हाईलाइट करना भूल गई, सॉरी। तो ये था आज का डिस्कशन। आई होप जितना भी हमने यहाँ पर डिस्कस किया आपको अच्छे से क्लियर हुआ होगा, बहुत हेल्पफुल लगी होगी आपको ये वीडियो। एज you know बहुत इंपॉर्टेंट सीरीज चल रही है ये, तो प्लीज़ अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लो। वन मोर थिंग, कोई भी कंफ्यूजन होती है ना मुझे कमेंट करके आप फ्रीली बोल सकते हैं, अगर पॉसिबल होगा या मैं उसको सॉर्ट आउट कर सकती हूँ तो मैं नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर सॉर्ट आउट करूँगी। बाकी के क्वेश्चन हम लोग नेक्स्ट वीडियो में करेंगे।
वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना मत भूलना, सब्सक्राइब कर लेना अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं आगे भी जो भी वीडियोज़ आएंगी तो। एंड अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करना। तो thank you for watching the video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, all the best.